Hello everyone, welcome to our channel Judiciary Gold. आज के इस लेक्चर में हम ये समझने वाले हैं कि Suits of Civil Nature किसे कहते हैं। जब हम लोग सेक्शन नंबर 9 CPC का पढ़ते हैं तो उसकी हेडिंग कहती है courts to try civil suit unless barred. But जब हम इस सेक्शन को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा हुआ है the court shall have jurisdiction to try all suits of civil nature unless they are expressly or impliedly barred. तो जब हम ये सेक्शन पढ़ते हैं तो हमको पता चलता है कि हेडिंग तो कहती है सिविल सूट्स, बट सेक्शन कहता है Suits of Civil Nature. तो सवाल यहाँ पर यही आता है कि सिविल सूट्स और सिविल नेचर के सूट्स ये एक ही हैं या इनमें कोई डिफरेंस है। तो आज इस लेक्चर में हम यही समझने वाले हैं कि Suits of Civil Nature किसे कहा जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मगर आपको मैं ये समझाऊं कि सिविल सूट्स और सिविल नेचर के सूट्स में कोई डिफरेंस होता है कि नहीं, या क्या डिफरेंस होता है, इसके पहले एक छोटी सी बात समझते हैं। तो देखिए, जब भी कोई केस कोर्ट में चलता है तो इस केस में दो इंपॉर्टेंट बात होती है, दो बड़ी खास बात होती है। वो बात क्या है, देखो, एक कि क्या साबित किया जाना है। क्या, पहली बात क्या है इंपॉर्टेंट, कि क्या साबित किया जाना है, और जो साबित किया जाना है वो किस बेस पर साबित किया जाना है, वो किस बेस पर साबित किया जाना है। अब एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए किसी केस में क्या साबित करना है कि ए प्रॉपर्टी का ओनर है या नहीं, whether A is owner of the property और नॉट, क्या उसको पोजेशन मिलना चाहिए, ये डिसाइड किया जाना है, ठीक है। और दूसरा है बेस, किस बेस पर डिसाइड किया जाना है। हो सकता है कोई विल पेश करी गई हो, कोई सेल डीड पेश करी गई हो, कोई गिफ्ट डीड पेश करी गई हो, इस बेस पर डिसाइड किया जाना है। तो ये दो बातें हैं जो कि केस में इंपॉर्टेंट है, क्या कि क्या साबित किया जाना है और किस बेस पर साबित किया जाना है। ये दो चीजें बड़ी खास हो गई। अब यही बातें हमको समझने में मदद करेंगी कि सिविल सूट क्या होता है और सिविल नेचर का सूट क्या होता है। बड़ा छोटा सा डिफरेंस है। क्या होता है, ये जो पॉइंट है ना कि क्या डिसाइड किया जाना है, this is called principal question to be decided, principal question to be decided, ठीक है। और ये आपका हो गया the base या मैटर इन इशू जिसके बेस पर डिसाइड किया जाना है ये। अब बात ये है कि जो प्रिंसिपल क्वेश्चन है वो तो हमेशा किसी सिविल लीगल राइट को ही डिसाइड किया जाना होगा, हमेशा, चाहे सिविल सूट हो या सिविल नेचर का सूट हो। The principal question which is to be decided वो क्या रहेगा? वो हमेशा किसी सिविल लीगल राइट को डिसाइड करना ही होगा। पोजेशन मिलना चाहिए कि नहीं, इंजंक्शन मिलना चाहिए कि नहीं, डिक्लेरेशन मिलना चाहिए कि नहीं, ओनर है कि नहीं, जो भी डिसाइड किया जाना, the principal question to be decided, वो इन दोनों तरह के केसेस में हमेशा सिविल लीगल राइट होगी। इसमें कोई जो है शक नहीं है, कोई डाउट नहीं है। मगर जो बेस है ना, बेस, जिस बेस पर डिसाइड किया जाना है, वो बेस सिविल नेचर के सूट्स के कॉन्टेक्स्ट में कोई सोशल इशू या कोई रिलीजियस इशू होगा। यानी कि जो राइट डिसाइड करी जानी है वो राइट डिपेंड कर रही होगी किसी सोशल क्वेश्चन, किसी सोशल इशू या किसी रिलीजियस इशू पर, तब हम उस सूट को सिविल नेचर का सूट बोल देंगे। और अगर जिस बेस पर डिसाइड किया जाना है वो सोशल रिलीजियस नहीं बल्कि कोई लीगल क्वेश्चन ही है, किसी लीगल क्वेश्चन के बेस पर ही आप डिसाइड करने वाले हो सिविल लीगल राइट, तो ऐसा सूट जो है वो सिविल सूट की कैटेगरी में आ जाएगा। इसी एग्जांपल से आपको वो बात समझा दूँगा। देखो यहाँ पर क्या डिसाइड किया जाना है, प्रॉपर्टी का पोजेशन ए को मिलना चाहिए कि नहीं, ए प्रॉपर्टी का ओनर है कि नहीं। Principal question to be decided is always civil legal right. मगर जिस बेस पर यह सिविल लीगल राइट साबित करी जानी है, क्या वो कोई सोशल या रिलीजियस क्वेश्चन है? नहीं, ये कोई will, sale deed, gift deed, ये कोई सोशल या कोई रिलीजियस क्वेश्चन नहीं है, कोई रिलीजियस इशू नहीं है। इसीलिए क्या होगा, ये जो सूट होगा, ये जो सूट आपके सामने जिसका एग्जाम्पल मैंने दिया है, ये क्या होगा, ये होगा सिविल सूट। इस सिविल नेचर में फॉल नहीं करेगा। हालाँकि आपको बता दूँ, मैं आपको डिफरेंस इसलिए नहीं बता रहा कि ये डिफरेंस एग्जाम में पूछा जाएगा, बल्कि जब भी किसी वर्ड को एक ब्रॉडर मीनिंग देना होता है तो वैसी वोकैबुलरी, वैसे वर्ड्स, वैसे फ्रेजेस इस्तेमाल किए जाते हैं। याद रखना, अगर सेक्शन नंबर 9 में सिर्फ सिविल सूट वर्ड का इस्तेमाल किया होता, ठीक है, तो सेक्शन नंबर 9 का एरिया बड़ा नैरो हो जाता। मगर लॉ चाहता है कि भाई where there is right there is remedy, ubi jus ibi remedium.
तो वो चाहता है कि सेक्शन नंबर 9 को एक ब्रॉडर एरिया दिया जाए, ज्यादा से ज्यादा जो केसेस हैं वो सेक्शन नंबर 9 में फॉल कर जाएँ। इसलिए उसने civil nature वर्ड का इस्तेमाल किया कि भले ही तुम्हारा बेस सोशल या रिलीजियस हो तो वो सूट कोर्ट में लेकर आ सकते हो, हम एंटरटेन कर लेंगे, मगर जो बात प्रिंसिपल क्वेश्चन है वो सिविल लीगल राइट ही होना चाहिए, उसमें कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। civil nature का भी अगर सूट है ना तो इस पॉइंट पे कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाएगा, तो सिविल लीगल राइट ही डिसाइड करी जानी है। मगर जिन फैक्ट्स पर ये राइट डिपेंड करती है, जिसके बेस पे साबित करी जानी है, वो अगर सोशल या रिलीजियस है तो वो civil nature का सूट हो जाएगा। याद रखना ये कोई कॉन्ट्रडिक्टरी वर्ड्स नहीं है, ये सेक्शन नंबर 9 को एक ब्रॉडर जो है एरिया देने के लिए civil nature वर्ड का इस्तेमाल किया है, इनमें किसी तरह कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, ये आपको समझना पड़ेगा। तो ये मैंने आपको बताया कि सिविल सूट और civil nature के सूट्स में डिफरेंस क्या होता है। अच्छा, कुछ एग्जांपल्स हैं, हम वो भी देख लेते हैं कि civil nature के सूट्स में क्या-क्या फॉल कर जाता है। तो right to property, suits relating to worship या right of worship, and suits relating to taking out of religious procession. अब ये कुछ एग्जांपल्स हैं जो मैंने डिस्कस किए कि भाई ये civil nature के सूट्स कहला जाएँगे। अब आपको एक छोटी सी बात और बताता हूं। ये जो मैंने आपको बात समझाई है, अगर आप सेक्शन नंबर 9 का एक्सप्लेनेशन नंबर 1 पढ़ोगे ना तो आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। सेक्शन नंबर 9 का एक्सप्लेनेशन नंबर 1 कहता क्या है कि अगर कोई सूट प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ है, ऑफिस से जुड़ा हुआ है, तो भले ही, तो भले ही वो डिपेंड करता हो किसी रिलीजियस राइट या सेरेमनी पर, वो civil nature का हो जाएगा। यही तो मैंने आपको समझाया कि भाई अल्टीमेटली देखो हमारा एग्जांपल क्या था कि एक को प्रॉपर्टी मिलने की चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए, तो सूट तो जुड़ा हुआ प्रॉपर्टी से डिपेंड कर रहा है। यहाँ पे हमारे एग्जांपल में वो डिपेंड किसी सोशल या रिलीजियस इशू पे नहीं कर रहा, सोशल या रिलीजियस क्वेश्चन पे नहीं कर रहा, इसीलिए वो सिविल सूट हो गया। मगर मान लो हमारे एग्जाम्पल में वो डिपेंड कर रहा होता किसी रिलीजियस राइट या सेरेमनी पर, तो वो civil nature के जो है, अ, एरिया में, उसके परव्यू में वो आ जाता। और इसलिए मैंने आपसे कहा कि यहाँ पर civil nature जो वर्ड यूज किया गया है, ये यूज किया गया है सेक्शन नंबर 9 को एक ब्रॉडर एस्पेक्ट देने के लिए, ना कि एक कॉन्ट्रडिक्टरी है, मगर सम-, हमको समझना पड़ेगा, हमको समझना चाहिए कि भाई क्यों यूज किया गया है, इसीलिए हम, मैंने आपको ये डिफरेंस बताया। तो they are not contradictory, rather civil nature का जो सूट होता है it is a broader aspect जो कि सेक्शन नंबर 9 को एक ब्रॉडर परव्यू दे देता है। तो ये है हमारा आज का वीडियो। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you and all the best.